दोस्तों, एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज की मैं अपनी Excel की वीडियो में आपको डेट formula का और Datedif formula का, यानी कि मैं डेट से संबंधित जितना भी formula है मैं उसका निचोड़ आपके सामने लेकर आया हूं। तो दोस्तों देखते रहिए मेरा वीडियो। इसके लिए मैं आपको ले चलता हूं अपनी Excel सीट पर। आप देख सकते हैं मैं Excel सीट पर आ चुका हूं और सामने मेरी Excel सीट पर एक मैंने सीट को ओपन किया हुआ है। यहाँ सबसे पहले मैंने लिखा हुआ है प्रेजेंट डेट। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि जब कभी आपको प्रेजेंट डेट निकालनी हो Excel के अंदर, किस तरीके से आप प्रेजेंट डेट निकालेंगे। तो मैं आपको तीन तरीके बताऊंगा प्रेजेंट डेट निकालने के, जिसमें से मैक्सिमम दो लोग, दो तरीके लोग ज़्यादातर जानते हैं। तीसरा तरीका मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहला जो तरीका है मैं आपको बताता हूँ, वीडियो को ज़्यादा लंबी नहीं करूँगा, इसलिए दोस्तों वीडियो को देखते रहिए। तो सबसे पहला जो तरीका इसमें आता है हमारा, इक्वल टाइप करेंगे आप अपने कीबोर्ड से। इक्वल टाइप करने के बाद आप अपने कीबोर्ड से नाउ टाइप करेंगे, N O W. Now type करने के बाद आप ब्रैकेट को क्लोज कर देंगे शिफ्ट के साथ। दोनों ब्रैकेट को क्लोज किया, फॉर्मूले को हमने क्लोज किया। यहाँ पे हम अपने कीबोर्ड से एंटर की प्रेस करेंगे तो देखिए यहाँ पर डेट निकल के आ जाएगी विद टाइम। ठीक, तो यहाँ पर देखिए टाइम डेट निकल के आ चुकी है। यहाँ पर सेकंड दूसरा यानी कि फरवरी का महीना है, 21 तारीख है और 2023। तो यहाँ पर डेट निकल कर आ चुकी है और विद टाइम, यहाँ पे टाइम भी आया है डेट भी। सेकंड जो तरीका मैं आपको बताता हूँ, सेकंड आपका तरीका है, आप अपने कीबोर्ड से इक्वल की प्रेस करेंगे। इक्वल की प्रेस करने के बाद आप यहाँ पे formula टाइप करेंगे today, T O D A Y. Today का formula टाइप करने के बाद आप फिर से वही काम करेंगे, ब्रैकेट को क्लोज कर देंगे और अपने कीबोर्ड से आप एंटर की प्रेस कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर आपकी डेट आ चुकी है। अब यहाँ पर टाइम नहीं आया है। ठीक है, तो इस तरीके से आपकी डेट आ चुकी है। अब तीसरा तरीका मैं आपको बताता हूँ जो कि बहुत बेस्ट तरीका है और बहुत कम समय में लग जाता है। तो तीसरा तरीका है, आप अपने कीबोर्ड से आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल की प्रेस करेंगे, कंट्रोल और आपको की अपने कीबोर्ड में एक प्रेस मिल जाता है सेमी कॉलन। यहाँ पे मैं डिस्प्ले पे दिखा सकता हूँ सेमी कॉलन का बटन, तो उसको आप प्रेस करेंगे। तो कंट्रोल के साथ सेमी कॉलन की दोनों को एक साथ प्रेस करेंगे तो देखिए आपकी डेट यहाँ पर शो हो जाएगी। ठीक है, कंट्रोल के साथ सेमी कॉलन। तो दोस्तों ये तीन तरीके बहुत ही आपको काम आएंगे कभी भी आपको डेट इनपुट करनी हो Excel के अंदर। ये तीन तरीके मैंने आपको बता दिए हैं, जिसमें से आपका पहला formula क्या है नाउ, दूसरा formula आता है आपका टुडे का, तीसरा formula आपका क्या है, ये formula नहीं है, ये शॉर्ट किया है कंट्रोल के साथ सेमी कॉलन। एक बार और करके दिखाता हूँ, कंट्रोल के साथ सेमी कॉलन की प्रेस करेंगे तो डेट आपकी निकल कर आ जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों मैं आपको ले चलता हूँ नेक्स्ट टॉपिक, और इसके लिए मैं ले चलता हूँ आपको दूसरी सीट पर। ये मैंने दोस्तों यहाँ पर एक टेबल बनाई हुई है, मैं इसको डिलीट कर दूँ पहले।
ये मैंने एक दो टेबल बनाई हुई है, दोनों टेबल का मैं अलग अलग मीनिंग है, इसलिए मैं दो टेबल यहाँ पर बनाई हुई हैं। तो यहाँ पर मैंने कुछ कैंडिडेट के नेम लिख रखे हैं और यहाँ पर मैंने डेट ऑफ बर्थ लिख रखी है। यहाँ पर मैं इस वाली टेबल में ये निकालूंगा कि ये जो कैंडिडेट है जैसे अनिल, ये कितनी साल का, मतलब इनको कितनी साल हो चुके हैं और कितने मंथ हो चुके हैं, कितने डेज हो चुके हैं। और इस वाली टेबल के माध्यम से मैं आपको ये बताऊंगा कि अगर किसी की डेट ऑफ बर्थ है तो हमें अगर ये देखना है कि टोटल कितने ईयर हो चुकी हैं या फिर टोटल कितने मंथ हो चुके हैं या फिर टोटल कितने डेज हो चुके हैं, तो मैं आपको ये सारी चीज़ बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं ले चलता हूँ सेकंड वाली टेबल पर, इस टेबल पर देखिए सबसे पहले मुझे ये पता करना है, जैसे ये अनिल है, अनिल कैंडिडेट है, इसकी डेट ऑफ बर्थ है नौ बारह पचानवे यानी नौ दिसंबर उन्नीस सौ पचानवे। मुझे ये देखना है कि कितनी साल हो गए, तो टोटल ईयर्स निकालनी है मुझे यहाँ पर। तो सबसे पहले आप यहाँ पे इक्वल टाइप करेंगे, ठीक है। सबसे पहले आप क्या टाइप करेंगे यहाँ पर इक्वल, इक्वल टाइप करने के बाद आप अपने कीबोर्ड से टाइप करेंगे formula Datedif, D A T E D I F, ये formula है, ये formula आप टाइप करेंगे DATEDIF, और यहाँ पर आप ब्रैकेट क्लोज, ब्रैकेट को ओपन करेंगे। तो मैंने यहाँ पर ब्रैकेट लगा दिया है, आप देख सकते हैं formula भी आपका आ चुका है। ब्रैकेट लगाने के बाद आपको सबसे पहला काम क्या करना है, जो डेट ऑफ बर्थ है, डेट ऑफ बर्थ पे आपको क्लिक करना है, यानी कि डेट ऑफ बर्थ हमको सेलेक्ट कर लेनी है। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद आप अपने कीबोर्ड से कॉमा प्रेस करेंगे। कॉमा प्रेस करने के बाद आप यहाँ पर टाइप करेंगे today, T O D A Y. और टुडे हम क्यों टाइप कर रहे हैं, क्योंकि हम जो हम जो ईयर निकालना चाहते हैं वो आज तक निकालना चाहते हैं, प्रेजेंट तक, तो इसलिए आपको टुडे टाइप करना पड़ेगा। टुडे टाइप करने के बाद आपको जो दो ब्रैकेट मिलते हैं, इन दोनों ब्रैकेट को आप शिफ्ट के साथ लगाएंगे। दोनों ब्रैकेट को लगाने के बाद आप अपने कीबोर्ड से फिर से कॉमा लगाएंगे। कॉमा लगाने के बाद आप यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा लगाएंगे। अब इन्वर्टेड कॉमा में आप, आप क्या निकालना चाहते हैं, आप ईयर निकालना चाहते हैं, तो ईयर का जो लेटर है वो वाई है, तो आप इन्वर्टेड कॉमा लगाने के बाद वाई टाइप करेंगे और वाई टाइप करने के बाद इन्वर्टेड कॉमा को कर देंगे क्लोज। और ये जो आपका जो formula है, आप देख सकते हैं यहाँ पर formula, ये जो आपका formula यहाँ पर ओपन किया ना ब्रैकेट से, इस फॉर्मूले को आप क्लोज कर देंगे ब्रैकेट से। देखिए एक बार मैं आपको formula दिखा दूं, आप देख सकते हैं formula बार में इक्वल DATEDIF और आप डेट को सेलेक्ट करेंगे और आप टुडे टाइप करेंगे, comma inverted comma Y inverted comma close, और आप ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और आप अपने कीबोर्ड से एंटर की प्रेस करेंगे। तो यहाँ पर हमें ये बात क्लियर हो जाएगी कि ये जो बंदा है अनिल, डेट ऑफ बर्थ नौ बारह पचानवे, सत्ताईस साल का है, ठीक है। अब दोस्तों मुझे ये निकालना है कि टोटल कितने मंथ हो चुके हैं, टोटल मंथ निकालना है मुझे। तो टोटल मंथ कैसे निकालेंगे, इक्वल टाइप करेंगे सेम formula. अब थोड़ा मैं फास्ट कर रहा हूँ, DATEDIF ब्रैकेट लगाएंगे, डेट ऑफ बर्थ पे क्लिक करेंगे, कॉमा लगाएंगे और टुडे टाइप करेंगे, टुडे टाइप करने के बाद दोनों ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और फिर से कॉमा लगाएँगे, फिर इन्वर्टेड कॉमा लगाएँगे। अब हम क्या निकाल रहे हैं? मंथ। तो मंथ निकालने के लिए आपका जो फर्स्ट लेटर क्या होता है? एम। आप यहाँ पर एम टाइप करेंगे। एम टाइप करने के बाद इन्वर्टेड कॉमा को कर देंगे क्लोज और ब्रैकेट को आप कर देंगे क्लोज formula. तो आप यहाँ पर फिर से एंटर की प्रेस करेंगे तो यहाँ से ये बात क्लियर हो जाएगी कि नौ बारह पचानवे में जो जन्म हुआ था आज तक 326 मंथ हो चुके हैं। और टोटल डे अगर हमें निकालना है तो सेम वही formula, Datedif, ब्रैकेट को क्लोज, ब्रैकेट को ओपन करेंगे और यहाँ पर आप डेट पर क्लिक करेंगे और कॉमा लगाएँगे। कॉमा लगाने के बाद टू डे टाइप करेंगे, दोनों ब्रैकेट को आप लगा देंगे, कॉमा लगाएँगे, इन्वर्टेड कॉमा लगाएँगे और डेज के लिए क्या टाइप करेंगे आप? डी। तो मैं यहाँ पर डी टाइप कर देता हूँ, इन्वर्टेड कॉमा को क्लोज कर देता हूँ और जो आपका ब्रैकेट है formula का उसको भी मैं क्लोज कर देता हूँ और अपने कीबोर्ड से एंटर की। इसका मतलब ये देख सकते हैं आप दोस्तों 9936 दिन हो चुके हैं। इस तरीके से हम निकालेंगे और, और सभी को सेलेक्ट करने के बाद हम अपने माउस को ड्रैग कर देंगे नीचे की तरफ। तो जितने भी कैंडिडेट हैं सबका यहाँ पर टोटल ईयर और टोटल मंथ और टोटल डेज निकल आएगा। अब इस वाली टेबल में देखिए मैं आपको क्या बताऊंगा। इस वाली टेबल में मैं आपको बताऊंगा कि इस व्यक्ति को जो अनिल है, इसकी डेट ऑफ बर्थ है नौ बारह पचानवे, इस व्यक्ति को कितने महीने और कितनी साल और कितने दिन हो चुके हैं। अब मैं इसमें ये निकालूंगा तो formula तो सेम ही रहेगा लेकिन थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। तो वीडियो को दोस्तों ध्यान से देखते रहिए। दोस्तों इससे पहले अगर आप जैसे आपने अगर वीडियो आपको पसंद आ रही हो, वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट भी करिएगा और यदि आप मेरे चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। तो दोस्तों शुरू करते हैं। यहाँ पर इक्वल टाइप करेंगे और आप formula टाइप करेंगे Datedif, Datedif ब्रैकेट को ओपन करेंगे, डेट को सेलेक्ट करेंगे, सेम वही formula है, आगे से चेंज होगा, मैं आपको बताऊंगा क्या चेंज है। डेट को सेलेक्ट करेंगे, कॉमा लगाएंगे और यहाँ पर टाइप कर देंगे टुडे। टुडे टाइप करने के बाद दोनों ब्रैकेट को आप ओपन करेंगे जैसे आपने अभी किया था थोड़ी देर पहले, कॉमा लगाएंगे। अब यहाँ पर आप टाइप कर देंगे इन्वर्टेड कॉमा। अब देखिए ईयर समय निकालना है तो ईयर के लिए तो वाई ही टाइप करेंगे, तो वाई टाइप करके मैंने इन्वर्टेड कॉमा क्लोज किया और ब्रैकेट को क्लोज किया, यहाँ पे एंटर। तो आप देख सकते हैं सत्ताईस साल इस बंदे को हो चुके हैं। यहाँ पे भी हमारा आंसर सत्ताईस आया था, यहाँ पे भी सत्ताईस। अब मैं मंथ निकालता हूँ, सत्ताईस साल तो हो गए, ऐसा भी तो हो सकता है ना सत्ताईस साल के बाद कुछ मंथ और बकाया हूँ, तो वो कितने मंथ बकाया हैं वो मैं इस फॉर्मूले के माध्यम से निकालूंगा। देखिए इक्वल टाइप करेंगे Datedif और यहाँ पे ब्रैकेट को ओपन करेंगे, डेट पर क्लिक करेंगे और कॉमा लगाएंगे, टुडे टाइप करेंगे। टुडे टाइप करने के बाद आप दोनों ब्रैकेट को ओपन और क्लोज कर देंगे। इतना काम करने के बाद आप फिर से कॉमा लगाएंगे और इन्वर्टेड कॉमा लगाएंगे। अब देखिए यहाँ पर होगा चेंज।
अगर आप वाई टाइप करते हैं तो आप ईयर्स निकाल देंगे, लेकिन अगर मैं अब मंथ निकालना है मुझे, लेकिन अगर मैं यहाँ पर एम लिख देता हूँ तो मेरा आंसर ये आ जाएगा, टोटल मंथ 326 आ जाएँगे। तो अब मुझे यहाँ पर निकालना है कितने दिन बकाया हैं, सत्ताईस साल के बाद कितने महीने बचे हैं, तो उसके लिए हम यहाँ पर टाइप करेंगे वाई एम। अब देखिए यहाँ मैं वाई एम क्यों टाइप कर रहा हूँ दोस्तों, यहाँ वाई एम का मतलब है ईयर ऑफ मंथ, यानी कि ईयर के बाद कितने मंथ बचे हैं। तो इस तरीके से मंथ निकालने के लिए आप ईयर ऑफ मंथ टाइप करेंगे और आप अपने कीबोर्ड से एंटर की प्रेस कर देंगे। देखिए इसका मतलब यह सत्ताईस साल हो गए, दो महीने हो गए। अब ऐसा भी हो सकता है कि दो कुछ महीने निकालने के बाद कुछ दिन बकाया हो, तो दिन निकालने के लिए क्या करेंगे आप, वही फार्मूला इक्वल Datedif और ब्रैकेट लगाएँगे। ब्रैकेट लगाने के बाद आप डेट पर क्लिक करेंगे। डेट पर क्लिक करने के बाद आप कॉमा लगाएँगे और अपने कीबोर्ड से टू डे टाइप करेंगे, जैसा आप अभी तक करते हुए आए हैं। दोनों ब्रैकेट ओपन और क्लोज करने के बाद दोनों ब्रैकेट को आप फिर से कॉमा लगाएँगे। अब आप यहाँ पर इन्वर्टेड कॉमा लगाएँगे। अब यहाँ पर हम डेज निकाल रहे हैं, तो अगर आप यहाँ पर डी टाइप कर देते हैं तो आपका आंसर 9936 आ जाएगा, देख सकते हैं यहाँ पर। लेकिन हमें यहाँ पर डेट तो निकालना है, लेकिन हमें यहाँ पर वो डेट निकालना है जो महीने के बाद बकाया है। तो आप यहाँ पर डेट निकालने के लिए टाइप करेंगे एम डी। एम डी क्यों टाइप करेंगे? एम डी का मतलब है मंथ ऑफ द डे या मंथ ऑफ डे। तो एम डी टाइप करने के बाद आप ब्रैकेट को क्लोज कर देंगे, फॉर्मूला को यहाँ पर क्लोज कर देंगे और अपने कीबोर्ड से एंटर की प्रेस करेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि अगर किसी व्यक्ति का डेट ऑफ बर्थ 9 दिसंबर उन्नीस सौ पचानवे है तो वो सत्ताईस साल दो महीना और बारह दिन का है। इतना काम करने के बाद आप सबको सेलेक्ट करेंगे और अपने माउस से इसको ड्रैग कर देंगे, तो सभी कैंडिडेट का यहाँ पर देखिए कैलकुलेशन आ जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आज की वीडियो में आपने जाना कि किस तरीके से अगर आपको डेट ऑफ बर्थ दी हुई है तो आपको अगर टोटल ईयर निकालना है या टोटल मंथ निकालना है या टोटल डेज निकालना है या ईयर मंथ और डे तीनों चीज़ एक साथ निकालनी है, तो इस तरीके से आप इस फॉर्मूले के माध्यम से निकाल सकते हैं। और साथ में मैंने आपको ये भी बताया कि अगर आप प्रेजेंट डे निकालना चाहते हैं तो तीन तरीके से मैंने बताया, नाउ formula, टुडे formula और कंट्रोल के साथ सेमी कॉलन। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट भी कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा और अगर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you, मिलते हैं अगली वीडियो में।